हेलो गाइस, आज की जो वीडियो है वो Delhi University BSc honours zoology subjects के ऊपर ये वीडियो है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर यहाँ आप लोगों को प्रोवाइड करूँगा। सिर्फ यहाँ मैं फर्स्ट सेमेस्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और ये जो सब्जेक्ट है ये आपका है Nonchordata वाला, ठीक है। और बाकी ये जो सब्जेक्ट्स का आपका पूरा नेम है, ठीक है। एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, आपके पास दो सब्जेक्ट और हैं, उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर अभी आप लोगों को अभी तक जब मैं वीडियो बना रहा हूँ आज 2023 में, अभी आपको प्रीवियस ईयर यहाँ आपको नहीं मिल पाएंगे। इसलिए नहीं मिल पाएंगे क्योंकि वो दो सब्जेक्ट जो हैं चेंज है, उनका सिलेबस जो है बहुत ज़्यादा चेंज है। मैंने खुद चेकआउट करा है, इस वजह से मैं बता रहा हूँ। तो इस वजह से मैं आप लोगों को प्रीवियस ईयर उन दो सब्जेक्ट्स के प्रोवाइड नहीं कर पाऊँगा। सिर्फ मैं यहाँ पे BSc honours zoology Nonchordata वाला यहाँ पे आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, ठीक है। और बाकी अगर आपको अदर सब्जेक्ट जी वगैरह के क्वेश्चन पेपर चाहिए तो प्लेलिस्ट जाकर चेकआउट कर सकते हो आप लोग, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ बात कर लेता हूँ रिमूव यूनिट। देखो सबसे पहले मैं एक चीज़ बता दूँ, Delhi University में 2019 में सिलेबस चेंज हुआ था, फिर 2022 में सिलेबस चेंज हुआ। अब जब 2019 में चेंज हुआ तो जाहिर सी बात है, तो प्रीवियस ईयर जब आप लोगे 2019 का, 18 का, 20 का, ठीक है, या 21 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, तो ये यूनिट अगर आपको मिलती है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस मिलते हैं, तो आप इससे रिलेटेड क्वेश्चन को इग्नोर करना है, आपको पढ़ना नहीं है। इंट्रोडक्शन टू एनिमिलिया वाला जो ये यूनिट है, अब ये आपको न्यू सिलेबस में नहीं देखने को मिलेगी, ठीक है, यानी जो 2022 में जब सिलेबस चेंज हुआ है, ठीक है। अब एड यूनिट कर दी है इसमें introduction to non code Nonchordate वाला, ठीक है, ये अब एड यूनिट करी है इन्होंने 2022 के सिलेबस में। ये यूनिट जो है रिमूव कर दी, और अगर इससे रिलेटेड क्वेश्चंस मिलते हैं तो आपको नहीं पढ़ना है इंट्रोडक्शन टू एनिमिलिया वाला। और जो है बाकी जो सिलेबस है वो आपका सेम है, मैंने चेकआउट करा है खुद, ठीक है। तो सबसे पहले मैं 2018 का क्वेश्चन पेपर के आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, ये आप लोग देख सकते हो, बीएससी ऑनर्स जूलॉजी, ठीक है, ये रहा आपका सब्जेक्ट का नेम और ये रहा आपका सेमेस्टर फर्स्ट, ये रहा 3 घंटे का पेपर होता है आपका, पिछहत्तर नंबर के क्वेश्चन, पिछहत्तर नंबर का पेपर होता है, ठीक है। अब यहाँ इन्होंने कहा है, देखो सबसे पहले define any five of the following, ठीक है। यहाँ तो आप में यहाँ आपको सेवन ओ सॉरी सिक्स दिए हैं, ठीक है, छः में से आपको 5 करने हैं, ठीक है। अब छः में से आपको 5 करने हैं, कोई सा भी कर सकते हो इनमें से, ठीक है, ये आपके ऊपर है। क्वेश्चन आप लोग देख लो। एक्चुअल में मैं बीएससी ऑनर्स जूलॉजी से नहीं हूँ, मैं पोल साइंस ऑनर्स से हूँ, तो इस वजह से मैं समझा नहीं सकता आपको कि क्या है, ठीक है, अदरवाइज मैं समझाता हुआ चलता आप लोगों को। बी है, बी पार्ट में इन्होंने कहा है distinguish between any four of the following, यहाँ आपको 4 करने हैं, इनमें इन्होंने पॉइंट दे रखे हैं कितने सारे हैं, 5 में से आपको 4 करने हैं, ठीक है, ये आपका 5 में से 4 करने हैं, एक चीज़ ये देख लो, ठीक है। ये रहा बाकी क्वेश्चन, ये पेज नंबर 2 ये है आपका, ठीक है, और ये जो है आपका इधर साइड में जो है देख रहे हो, ये पेज नंबर 3 है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो सी पार्ट ये रहा, give give the generic name any 3 of the following and classify up to the classes, ठीक है। मशरूम हो गया, जेली फिश हो गया, ठीक है, इनमें से आपको कितने करने हैं, यहाँ पे आपको 4 में से 3 करने हैं, ठीक है, एनी 3 लिखा है। फिर डी सेक्शन ये रहा, डी सेक्शन में आप लोग यहाँ पे देख, देख सकते हो 5 पॉइंट हैं यहाँ पे, जिसमें से आपको 4 करने हैं, एनी 4, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर का आप लोग एग्जाम्पल देख सकते हो कि किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अब आपको तो अब यहाँ पे आप लोगों को खुद चेकआउट करना पड़ेगा कि क्वेश्चन किस हिसाब से यहाँ पे है, मतलब ज़्यादा हार्ड तो नहीं पूछे जा रहे, ठीक है। बाकी यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन ये रहा आपका, give an account of sexual reproduction, ठीक है, in protist, discuss its importance, ठीक है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। तीसरा यहाँ पे जो है तीसरा क्वेश्चन ये रहा, आप लोगों को देख सकते हो, ठीक है, बी पार्ट इन्होंने यहाँ दे रखा है, चौथे का ए पार्ट ये रहा, ठीक है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, और बी पार्ट ये रहा आपका। पांचवा क्वेश्चन ये रहा, ठीक है, छठा क्वेश्चन ये रहा आप लोगों का, छठा क्वेश्चन। और यहाँ पे एक चीज़ मैं आप लोगों को दिखाऊं तो ये मार्किंग स्कीम इन्होंने साइड में लिख रखी है, ये देख सकते हो आप लोग, ये मार्किंग स्कीम साइड में इन्होंने लिख रखी है, छः नंबर का, बारह नंबर का, बारह नंबर का, तो आपको उस हिसाब से क्वेश्चंस लिखने हैं, ठीक, आंसर्स लिखने हैं, सॉरी, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने आप बताया कि आपको शॉर्ट नोट लिखने हैं, इन्होंने पाँच दिए हैं, पाँच में से आपको कितने शॉर्ट नोट लिखने हैं, तीन, यहाँ पे इन्होंने लिखा है एनी थ्री, ठीक है। शॉर्ट नोट यहाँ पे इनमें से आप कोई सा भी लिख सकते हो, तीन, पाँच में से तीन लिखने हैं आपको, ठीक है। और जो एक है वो तीन नंबर का यहाँ पे दे रखा है, सॉरी चार नंबर का, ठीक है, चार तिया बारह, तो टोटल है आपका बारह नंबर का क्वेश्चन है ये, ये सातवां क्वेश्चन। इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अब मैं नीचे आता हूँ, ये जो है दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, ये आप लोग देख सकते हो, B A B S C honours zoology, ठीक है, सेमेस्टर फर्स्ट, मैक्सिमम मार्क्स पचहत्तर नंबर। और ये इंस्ट्रक्शंस जो है आप लोग पढ़ सकते हो इंस्ट्रक्शंस में, ठीक है, एनी फाइव जैसा attempt five question in all including question number one which is compulsory, ठीक है। तो ये लिख रखा है यहाँ पे, please attempt various part of a question at one place only, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने पहला क्वेश्चन दिया है define the following term any three, तो आपको टर्म में बतानी है, तीन में तीन ही बतानी है टर्म, ठीक है, इनके बारे में एक्सप्लेन करना है, चार में से तीन आपको करना है, ठीक है, ये चार, ये दूसरा पेज नंबर ये है आपका, ठीक है, मैंने साइड में लगा रखा है। ये बी पार्ट आपका ये रहा, इनमें से आपको कितने difference between the following pair of term, ठीक है, तो आपको इन दोनों के बीच में डिफरेंस बताना है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस बताना है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस बताना है। एनी फोर करने हैं यानी चार करने हैं, ये चीज़ ध्यान रखो, पाँच इन्होंने दे रखे हैं लेकिन करने आपको चार है, ठीक है। सी पार्ट इन्होंने यहाँ दे रखा है, give exact location and functions of the following, ठीक है, तो आपको लोकेशन बतानी है, इन फंक्शंस बताने हैं इनके, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने दे रखे हैं पाँच में से, यहाँ पे भी आपको चार ही करने हैं, ठीक है, ये क्वेश्चंस में लिखा हुआ है, ठीक है। आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो। ये है आपका पेज नंबर तीन, पेज नंबर तीन में यहाँ पे डी पार्ट ये रहा, जिसमें आप लोग देख सकते हो, write the scientific name of the following organism and classify each up to class, ठीक है। सी पेन हो गया, वेन्यू फ्लावर बास्केट हो गया, ठीक है, सी एनी एनीमोन हो गया, सी एनीमोन हो गया, ठीक है। आठ नंबर का क्वेश्चन है, यहाँ लिखा हुआ है साइड में। मार्किंग स्कीम आप लोग देखते हुए चलो, उस हिसाब से आपको लिखना है, ठीक है, ना ज़्यादा टाइम वेस्ट करना पेपर के टाइम पे, ठीक है। ए पार्ट ये रहा, बी पार्ट ये रहा आपका, ठीक है। तीसरे क्वेश्चन में यहाँ लिखा है discuss discuss the canal system present in Porifera and write its importance, ठीक है। और चौथा क्वेश्चन है जो है पांचवा क्वेश्चन आप लोग देख लो, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन में यहाँ इन्होंने मार्किंग स्कीम दे रखी साइड में, ठीक है। ये रहा आपका छठा क्वेश्चन, ये है आपका सातवां क्वेश्चन, ठीक है, और ये है आपका आठवां क्वेश्चन, जिसमें से आपको तीन करने हैं। आठवें क्वेश्चन में आपको तीन मिलेंगे, पाँच में से आपको तीन करने हैं, ठीक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन साइकोन, ठीक है, कोई और यहाँ मार्किंग स्कीम यहाँ इन्होंने साइड में दे रखी है, ठीक है। तो आपको इस तरीके से क्वेश्चन आता है। अब ये जो है 2021 का, एक चीज़ यहाँ पे 2021 के क्वेश्चन पेपर में आपको अलग करने को देखने को मिलेगी, वो क्या देखने को मिलेगी, यहाँ आपको देखो छः क्वेश्चन दिख रहे हैं। अब ये छः क्वेश्चन क्यों दिख रहे हैं, इसके पीछे एक रीज़न है। रीज़न सिंपल है, एक्चुअल में जब कोरोना आया तो कोरोना में जो था ड्यू पूरा ऑनलाइन में चला गया था, आप भी आपको पता होगा, ठीक है। तो जब सेमेस्टर ऑनलाइन हुआ, पढ़ाई ऑनलाइन हुई, तो जो क्लासेस भी थी वो सब चीज़ें ऑनलाइन हुई थी, ठीक है। अब जो पेपर था वो भी ऑनलाइन कंडक्ट हुआ। तो ऑनलाइन जब पेपर कंडक्ट हुआ था तो क्वेश्चंस जो थे सिक्स क्वेश्चंस पूछे जा रहे थे, जिनमें से आपको चार ही क्वेश्चन करने थे। और ये सिर्फ बीएससी ऑनर्स जूलॉजी में नहीं था, ये हर कोर्स में था कि छः क्वेश्चन दे रहे थे और चार आपको करने थे। लेकिन ऑफलाइन में जो है क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। तो आपको आठ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ऑफलाइन में, ठीक है। आठ हो गए या सात क्वेश्चन हो गए, इतने देखने को मिलते हैं आपको ऑफलाइन में, ये चीज़ ध्यान रखना। ऑनलाइन में यहाँ पे कम आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको छः ही क्वेश्चन दिख रहे हैं, वो इसीलिए दिख रहे हैं क्योंकि तो 2021 में ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट हुआ था, इसलिए क्वेश्चंस भी यहाँ आपको कम देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे 18 नंबर का एक क्वेश्चन होता है, अट्ठारह पॉइंट पिछहत्तर नंबर का क्वेश्चन होता है, ठीक है, एटीन पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। पहला क्वेश्चन ये रहा, दूसरा क्वेश्चन ये रहा आपका, तीसरा क्वेश्चन ये रहा, ठीक है, चौथा ये रहा आपका, पांचवा क्वेश्चन ये रहा आप लोगों का, छठा क्वेश्चन ये रहा, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना है, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। आपकी स्क्रीन भी जूम हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो छः क्वेश्चन है आपके, आपको करने कितने हैं, टोटल चार क्वेश्चन करने हैं। बाकी आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं। ये आप लोगों को पता होगा क्वेश्चन ज़्यादा हार्ड आ रहे हैं, क्योंकि मैं इस सब्जेक्ट का तो हूँ नहीं स्टूडेंट, ठीक है। तो ये आपको पता होगा किस तरीके से क्वेश्चन ज़्यादा हार्ड है या ठीक है, नॉर्मल क्वेश्चन है, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और बाकी आप लोग मुझसे इंस्टा पे जुड़ सकते हो। इंस्टा पे मैं डेली कॉलेजेस के अपडेट देता रहता हूँ, Delhi University की, ठीक है, जे एन यू हो गई, जामिया हो गई, सबके अपडेट मैं देता रहता हूँ, तो आप इंस्टा पे ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है।